तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपने भी अपने यूटूब चैनल की आईडी से कई चैनल को जो है सब्सक्राइब किया हुआ है और उनकी बैल आइकन भी जो है यहाँ पर प्रेस की हुए है तो ऐसे में काफी नोटिफिकेशन आ मैं आपको बताने वाला हूँ आप वीडियो में एंड तक बने रहिएगा तो दोस्तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि यूटूब पर ऐसा कोई भी आप्शन नहीं है कि आप सभी चैनल को जो है एक साथ अंसब्सक्राइब कर सकते हैं तो इसके लिए आपको चले जान सब्सक्रिप्शन का बटन तो इस पर आपको जो है किलिक कर देना है सब्सक्रिप्शन के ऑप्शन पर किलिक करने के बाद ऊपर आप देख सकते हैं जितने भी चैनल जो है आपने यहाँ पर सब्सक्राइब किये हैं उनकी लिस्ट आपके सामने है उसके आगे आगे आपको all का option दिख रहा होगा इस पे आपको click कर देना है click करने के बाद जितने भी channel की list है आपके सामने आ जाएगी इस तरीके से top पे आपको एक option दिखेगा manage का तो simply आपको जो है इस पे click कर देना है click करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जितने भी जो channel है उनकी list आपके सामने आ चुकी है और उनके आगे आप देख सकते हैं जितनी भी जो bell icon है वो यहाँ पर आपको दिख रही होगी किस channel के आपने on की विए है और किस channel की जो है यहाँ पर on नहीं है तो यहाँ पर आप single भी कर सकते हैं और यहाँ पर आप fast तरीके से भी कर सकते हैं तो simply आप channel के option पर click करेंगे और left side में scroll करेंगे इस तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रेस करके जो है आपको left side में scroll करना है तो यहाँ से आप fast तरीके से भीना channel में enter किये जो है लोगों को unsubscribe कर सकते हैं और उनकी बैल आइकन भी अगर आपके प्रेस की भी है तो उसको भी जो है यहाँ पर बंद कर सकते हैं तो दोस्तो इस तरीके से जो है आप फास तरीके से जो है लोगों को अंसबस्क्राइब कर सकते हैं बाकी यह इन्फॉर्मेशन अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करना बागे दोस्तों मिलते हैं नाक्स वीडियो में धन्यवाद